हेलो नमस्कार दोस्तों, Technical महासागर में जिसमें अपन 10,000 क्वेश्चंस कंप्लीट करने वाले हैं। दोस्तों क्लास है अपनी यह सेकंड क्लास फर्स्ट को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से आप पहले क्लास फर्स्ट को अवश्य देखें। दोस्तों सफलता की राह के साथ अपन स्टार्ट करते हैं, उससे पहले अपन पढ़ लेते हैं आज का मोटिवेशनल क्विज, जो कि है बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो, मजबूरियां को मत कोसो, हर हालात में हमेशा चलना सीखो। दोस्तों इस प्रकार की कोई क्विज आप भी कमेंट में लिख सकते हैं। आप अगर अच्छी कमेंट करेंगे तो हम उस कमेंट को सबसे पहले यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। आते हैं क्वेश्चंस पर। दोस्तों कल मैंने आपके लिए एक क्वेश्चन दिया था जिसको आपको करना था। क्वेश्चन है आदर्श एमीटर का प्रतिरोध होता है। तो दोस्तों आदर्श एमीटर का जो प्रतिरोध होता है, ऑप्शन दिए गए हैं उच्च, निम्न, शून्य या अनंत। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो आंसर होगा वह होगा निम्न। यहाँ पर निम्न कंप्लीटली आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं जो कि है इनमें से ध्वनि प्रदूषण फैलाता है सौर ऊर्जा स्रोत से, पवन ऊर्जा स्रोत से, बायोगैस ऊर्जा स्रोत से या ज्वारीय तरंग ऊर्जा स्रोत से। तो दोस्तों यहाँ पर जो करेक्टली आपका कंप्लीट सही आंसर रहेगा वह रहेगा बी ऑप्शन, पवन ऊर्जा स्रोत से। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है माइक्रो हाइडल ऊर्जा स्रोत की अधिकतम क्षमता। तो दोस्तों 100 किलोवाट, 150 किलोवाट, 180 किलोवाट या 200 किलोवाट। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका कंप्लीटली सही आंसर रहेगा वह है 100 किलोवाट। ए ऑप्शन यहाँ पर कंप्लीटली आपका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सौर ऊर्जा की दक्षता लगभग कितनी होती है। सौर ऊर्जा जो होती है उसकी जो दक्षता होती है लगभग कितनी होती है? तो 25%, 15%, 40% या 60%। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका सही आंसर रहेगा बी ऑप्शन 15%। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है सूर्य से ऊर्जा उत्सर्जन का कारण है। सूर्य से जो ऊर्जा का उत्सर्जन होता है उसका कारण क्या है? तो दोस्तों उसका जो कारण है क्या नाभिकीय संलयन है, नाभिकीय विखंडन है, हाइड्रोजन का दहन है या यूरेनियम का दहन है। तो दोस्तों यहाँ पर से जो आपका आंसर आएगा वह है ए ऑप्शन, नाभिकीय संलयन। अगला जो क्वेश्चन है वह है आपका परमाणु शक्ति संयंत्र में ग्रेफाइट का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? किस रूप में यहाँ पर ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है शक्ति संयंत्रों में? तो दोस्तों मंदक, शीतलक, मंदक या इलेक्ट्रोड। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका आंसर आएगा वह आएगा सी ऑप्शन, मंदक। ठीक है, यहाँ पर दो बार है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसको आप सुधार लेना, लेकिन यहाँ पर जो कम्प्लीटली सही आंसर रहेगा वह रहेगा आपका मंदक। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है बांध के पीछे जमा जल कहलाता है। जो बांध के पीछे जो जमा जल होता है वह क्या कहलाता है? तो दोस्तों वह कहलाता है क्या टेल रेस, हेड रेस, उत्प्लव मार्ग या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका कंप्लीटली सही आंसर रहेगा, उत्प्लव मार्ग। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है टरबाइन की गति नियंत्रित की जाती है। जो टरबाइन रहते हैं ना, वह जो पानी के द्वारा घूमते हैं उनकी गति नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है, गति को किससे कंट्रोल किया जाता है? तो क्या वाल्व हाउस प्रत्यावर्तक द्वारा, गवर्नर द्वारा या पावर हाउस द्वारा? तो दोस्तों इसकी जो गति को नियंत्रित करते हैं वह होते हैं गवर्नर। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर आपका कंप्लीटली सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं जो कि है वह शक्ति संयंत्र जो पर्यावरणीय समस्याओं से मुक्त है तो वह क्या कहलाता है? क्या डीजल इंजन संयंत्र? तो दोस्तों पर्यावरणीय समस्याओं को यानी कि प्रदूषण है ना, तो कौन सा वह शक्ति संयंत्र है जो पर्यावरण को मतलब हानि नहीं पहुंचाता? तो डीजल इंजन। तो यहाँ पर तो डीजल का क्या होगा, जलन होगा, यानी कि उसको जलाएंगे तो यहाँ से धुआं निकलेगा, तो ये तो प्रदूषण का कारण है, तो ये तो होगा नहीं। परमाणु संयंत्र, तो दोस्तों परमाणु संयंत्र क्या है, ये तो सबसे बड़ा जो है ना पर्यावरणीय समस्या का कारण है। क्यों? क्योंकि जब भी विस्फोट होता है या इसका रेडियन निकलता है वो बहुत ही खतरनाक होता है, तो यह भी नहीं होगा यहाँ पर बी ऑप्शन भी। जल व विद्युत संयंत्र, जल विद्युत संयंत्र आपका यहाँ पर कंप्लीटली सही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि जल से कोई भी प्रदूषण नहीं फैलता। लेकिन वाष्प संयंत्र जो है ना, यह भी क्या आता है, इन्हीं के रूप में आता है, क्योंकि परमाणु का विखंडन होता है तो वहाँ पर भाप बनती है, उसके द्वारा वाष्प संयंत्र कार्य करते हैं। डीजल का भी इसी से संबंधित है। ठीक है, तो यह तीनों तो एक जैसे मिले हुए हैं, लेकिन जल वाला क्या है, इस पर से टरबाइन घूमते हैं ओनली, तो यह बिल्कुल करेक्ट, करेक्ट यहाँ पर आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं जो कि है बैटरी चार्जर एक साधारण है। बैटरी चार्जर क्या है, डीसी पावर सप्लाई है, एसी पावर सप्लाई है, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर रहेगा, डीसी पावर सप्लाई। दोस्तों अपन बैटरी चार्जर में एसी देते हैं और बैटरी चार्जर में लगा होता है एक तो ट्रांसफार्मर जो एसी को कंट्रोल करते हैं, यानी कि जो ट्रांसफार्मर लगा होता है वह 230 से 24 वोल्ट और 12 वोल्ट और 6 वोल्ट, यानी कि वह टेपिंग वाला टेपिंग वाला क्या लगाता है, से ट्रांसफार्मर होता है टेपिंग वाला, जो 24 वोल्ट, 12 वोल्ट और 6 वोल्ट पर उसकी टेपिंगें निकली हुई होती हैं, तो वह 230 को 24 वोल्ट में भी बदलता है, 12 में भी बदलता है और 6 में भी बदलता है। उसी ट्रांसफार्मर के बाद लगता है रेक्टिफायर, जो एसी को डीसी में बदलता है। एसी को किसमें बदलता है, डीसी में बदलता है। फिर अपन को डीसी मिलती है। तो डीसी पावर सप्लाई के लिए बैटरी चार्जर एक साधारण मशीन है, बैटरी चार्जर एक साधारण डीसी पावर सप्लाई है। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है इलेक्ट्रॉनिक इन्वर्टर को अन्य किस नाम से जाना जाता है। इलेक्ट्रॉनिक इन्वर्टर जो है ना उसको अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो diesel inverter, reactor inverter, rotary inverter या स्थैतिक कन्वर्टर। तो दोस्तों यहाँ पर से जो आपका कंप्लीटली आंसर आएगा वह है डी ऑप्शन, स्थैतिक कन्वर्टर। ठीक है, इन्वर्टर स्थैतिक कन्वर्टर कैसे हैं, तो देखिए दोस्तों स्थिति का मतलब एक स्थिर जगह पर पड़ा होता है इन्वर्टर। अगर आपके घरों में तो एक स्थिर जगह पर पड़ा है, उसमें कोई घूमने वाला पार्ट्स भी नहीं है, सभी युक्तियां लगी हुई हैं, रोटरी एक भी नहीं लगी हुई है, तो स्थैतिक कन्वर्टर है। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है वह है प्रेरकत्व किसके द्वारा मापा जाता है, तो क्या वेन ब्रिज के द्वारा, स्केरिंग ब्रिज के द्वारा, मैक्सवेल ब्रिज के द्वारा या ओवन ब्रिज के द्वारा। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका कम्प्लीटली सही आंसर आएगा वह है मैक्सवेल। मैक्सवेल ब्रिज के द्वारा प्रेरकत्व को मापा जाता है। अगला जो क्वेश्चन है वह है सिटी यानी कि करंट ट्रांसफार्मर का विशिष्ट निर्गत होता है। तो दोस्तों यहाँ पर विशिष्ट निर्गत यानी कि करंट क्या होता है, विशिष्ट मापक यानी कि मापने के लिए, तो वह है, वह है दोस्तों यहाँ पर वह है बी ऑप्शन 5 एम्पियर। यह विशिष्ट निर्गत होता है करंट ट्रांसफार्मर का सिटी। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है पीटी यानी कि पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का विशिष्ट निर्गत होता है, तो 50 वोल्ट, 110 वोल्ट, 400 वोल्ट। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका कम्प्लीटली आंसर आएगा वह है आपका आंसर बी ऑप्शन 110 वोल्ट। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है एक आदर्श डीसी जनरेटर का रेगुलेशन होता है। रेगुलेशन क्या होता है एक आदर्श डीसी जनरेटर का रेगुलेशन वह होता है अंतर। ठीक है, यानी कि अपन को जैसे कि 240 मिलना चाहिए तो उसमें से 20 मिल रहा है, तो यहाँ पर बी मतलब 240 मिलना चाहिए, वहाँ 220 मिल रहा है, तो यहाँ पर रेगुलेशन कितना है, तो 20 का है। क्यों? क्योंकि अंतर कितना है, 20 का है। ये तो स्पीड का होता है, मतलब जो डायरेक्ट संख्या में, लेकिन प्रतिशत में पूछे तो फिर अपन को इसका प्रतिशत निकालना होता है। तो एक आदर्श होता है ना, तो उसमें कितना होता है, तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर आएगा। उसका जो होता है ना वो जीरो रेगुलेशन होता है, यानी कि अंतर बिल्कुल भी नहीं होता, जितना है उतना ही मिलेगा, वह होता है आपका आदर्श डीसी जनरेटर। अगला जो क्वेश्चन है वह है आपका एक उत्तम डीसी जनरेटर की संपूर्ण दक्षता लगभग होती है। दोस्तों यहाँ पर संपूर्ण लग-, अ, दक्षता के बारे में पूछा गया है, डीसी जनरेटर से संबंधित ही ये संपूर्ण दक्षता लगभग होती है, तो वह कितनी होती है? तो दोस्तों यहाँ पर होती है 80। दोस्तों 100% तो कभी भी किसी की नहीं होती, रोटरी यानी कि जो घूमने वाली चीज़ें होती हैं उनकी 100% तो नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका 80 कंप्लीटली सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है आपका, यह इसरो में भी पूछा गया क्वेश्चन है, यह आप ध्यान रखना। तत्व के सबसे छोटे कण को कहा जाता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसलिए मैंने यहाँ पर ये लिखा है। दोस्तों इतने बड़े एग्जाम में इतना सा क्वेश्चन पूछा गया है जो बच्चे याद नहीं करते और कहते हैं, कहते क्या है कि इतने सिंपल से क्वेश्चन सर क्यों करवाते हो, थोड़ा हार्ड करवाओ। दोस्तों हार्ड वार्ड के चक्कर में लगोगे तो छोटो छोटे जो नॉर्मल से क्वेश्चन है ना उनको छोड़ दोगे आप, और इन्हीं से आपके नंबर क्या हो जाएंगे, माइनस मार्किंग के द्वारा कट जाएंगे, क्योंकि आप सही करके नहीं आओगे। तो दोस्तों इनको जरूर पढ़ें, छोटे से शुरुआत करें। जो क्वेश्चन आपको याद रहते हैं ना वही क्वेश्चन सिंपल रहते हैं, और जो याद नहीं रहते वही क्वेश्चन कठिन होते हैं। पेपर वही कठिन होता है जिसके क्वेश्चन आपको याद नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर कठिन और सरल पेपर नहीं होता, जो आपको याद नहीं है वही पेपर आपका क्या है, कठिन पेपर है, ठीक है। उसी पेपर को आप बाद में हल करोगे ना घर पे तो वो सरल लगने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके क्वेश्चंस को आप क्या कर लोगे, याद कर लोगे, ठीक है। तत्व का सबसे छोटा कण कहा जाता है, तो दोस्तों वह है परमाणु। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति संयंत्रों में प्रयुक्त किया जाने वाला कोयला है। दोस्तों यह क्वेश्चन भी आया है डीआरडीओ में। शक्ति संयंत्रों में प्रयुक्त किए जाने वाला जो कोयला है, क्या स्टीम कोल, कोक, चारकोल या सॉफ्ट कोयला? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वह है A option, steam coal, sorry coal, हाँ स्टीम कोल, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है भारतीय रेल में प्रयुक्त डीजल लोकोमोटिव की क्षमता कितनी होती है, यानी कि डीएमआरसी में ये क्वेश्चन पूछा गया है। भारतीय रेल में प्रयुक्त डीजल लोकोमोटिव की क्षमता कितनी होती है? तो 500 से 1000 एचपी, 2000 से 2500 एचपी, 100 से 200 एचपी, 5000 से 750 एचपी। तो दोस्तों यहाँ पर आपका आंसर होगा वह होगा बी ऑप्शन, जो कि है 2000 से 2500 एचपी आपका कंप्लीटली आंसर सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं जो कि है इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है। दोस्तों कितना सिंपल सा क्वेश्चन है जो कि एमपी के पी के वीवीसीएल में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों यहाँ पर जो आपका आंसर आएगा वह होगा माइनस एक दशमलव छः इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। एक दशमलव छः माइनस एक दशमलव छः इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस यहाँ पर आपका कम्प्लीटली सही आंसर होगा, पीछे सी लगा देंगे। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है वह है आपका इकतालीस नंबर, जो कि है बिजली की गति है। बिजली की गति पूछी गई है यहाँ पर, ऑप्शन आपके यहाँ पर है आठ दशमलव छः इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, बी ऑप्शन है तीन पॉइंट आठ इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, सी ऑप्शन है एक पॉइंट आठ इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड और डी ऑप्शन है दो पॉइंट आठ इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। दोस्तों यह क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए है, यानी कि इसका जो आंसर है आपको देना है कमेंट बॉक्स में। आपको अगर क्वेश्चंस नहीं आता, ठीक है, क्वेश्चंस नहीं आता तो आप कल वाली वीडियो देखिएगा, उसमें आपको इसका आंसर मिलेगा। सबसे पहले आते हैं मैं इसका आंसर बताऊंगा, जैसे कि आज मैंने 21 नंबर के क्वेश्चंस का आंसर दिया था। दोस्तों क्वेश्चंस यानी कि आपको सारे टोटल क्वेश्चंस अभी तक करवाए गए क्वेश्चंस कैसे लगे, आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे हुए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, जिससे कि हमारा हौसला बुलंद होता है, बढ़ता है और आपके लिए इसी प्रकार से इससे ज़्यादा अधिक मेहनत करने का हमारा हौसला बढ़ता है। ठीक है, तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।